राम ही राम, बुद्ध के राम, दरसल पाली के अंदर बुद्ध के बाद, क्योंकि बुद्ध के समय जहां लोग रमन करते थे, जहां रमते थे, ज्यान में, साधना में, तप में, बैठते थे एक साथ, उस जगे को आराम बोलते हैं. बाबा सहाब अमबेट करके, हजारों टुकडे किये हैं लोगों ने, लाखों टुकडे किये हैं, उनके जाने के बाद, उनके अनुयाईयों ने, उनके भक्तों ने, 29 लाख लगबग संठन बताये जाते हैं, जो समण समाज के हैं, और 4 लाख संठन एक्टिवेट हैं, इसका मतलब 4 लाख एक्टिवेट टुकडे उनके कर रखे हैं, और 29 लाख टुकडे करने की पूरी तयारी हैं. बावा साप के ही टुकडे नहीं, बावा साप का काम करने वाले जो लोग हैं, जो आये हैं, जिन्होंने काम किया हैं, उनके भी टुकडे करने से लोग बाज नहीं आ रहे हैं, और उसकी सारी जुम्मेदारी आपकी है, आप उनके टुकडे कराने में पूरे के पूरे भाग जी का निब्बान दिवस था, उस समय एक सहर के अंदर दो जगे उनकी फोटू लगा कर और समण समाज के दो टुकड़े करकर वहां लोग बुलाएं, इसके अतरिक्त और भी लोग हैं, जो उनके नाम पे उनकी अनुयाई अपने आपको कहते हैं, और वो टुकड़े टुकड हूँ, कासी राम सहाब हैं, कासी राम मानने वर हैं, कासी राम हमारे मानने वर हैं, कासी राम हमारे देपना हैं, दुनिया भर की बाते कर रहे हैं, मगर उनका विचार, उनकी आइडिलोजी, उसके सारे के सारे टुकड़े कर रहे हैं, एक तरह से उनके टुकड़े कर रहे ह कि मरने के बाद उनकी लास के टुकडे टुकडे कर रहे हैं उनके अनुयाई और उनके भाक्त। कैसा लगता है जब कोई व्यक्ति ये कहे कि संग्डित हो जाओ। कैसा लगता है जब कोई व्यक्ति ये कहे कि सब को एक साथ होना है। और उसी विचार धारा किये और उसी आडलोजी के दो सम्हों बनाए जाएं बड़े बड़े और एकी दिन एकी सहर में दो रैली की जाएं और उसके बाद उस रैली को जस्टिफाई करने के लिए उसको ये कहने के लिए कि देखो हमारी रैली कितनी अच्छी और हमारी रैली स तुमारे लोगों का ये प्रभाः पढ़ा और तुमारी रैली से हमारे लोगों का ये प्रभाः पढ़ा और एक धूसरे के दावे। जाती के नाम से कहीं किसी अलग तरह के से तो जिनके खिलाफ आप लड़ रहे हो या जो आप पाना चाहते हो तो आपको जिन्दगी में मिलेगा नहीं और जिनके खिलाफ लड़ रहे हो उनका तो आप एक बाल भी नहीं उखाड सकते ये लोग जो नेता हैं और जो रेलियां करते हैं उनका कुछ नहीं जाता क्योंकि वो कमाते तो है नहीं, उनका धंदा ही यह है आप भारत के किसी भी समण समाज के नेता को उठा कर देख लिजिए वो कोई काम नहीं करता, वो कोई ठेला नहीं लगाता, कोई रिक्सा नहीं खींसता कोई मज़ूर नहीं करता, वो कहीं कोई काम नहीं करता आमधनी का या अपने परिवार को चलाने का, वो पर जीवी है, वो आप से चंदा ले रहा है आप से पैसा वसूल कर रहा है आपको एक सपना दिखा रहा है कि मैं सब को इखटा करूंगा सारी परिसानिया दूर होंगी और वो कुछ इखटा नहीं करता वो टुकड़े करता है और टुकड़े करता है कुछ भक्त उसने बनाए हुए है जो रशीद बुक लेकर जाते हैं आते हैं वो उसकी आँख बंदर के जैजयकार करते हैं कुछ भक्त उसने बनाए हुए है जो वाकाइदा उसका प्रचार प्रसार करते हैं और ये खेमे बने हुए हैं ये बाड़े बने हुए हैं जो जातियों से भी ज्यादा खतरनाक हैं क्योंकि जाति का सिस्टम तो बावा साब ने एमिलिस्न काश्ट में समझा दिया था अगर बावा साब ने ये नहीं सोचा होगा कि मेरे जाने के बाद जातियों से भी बड़ी समस्य आ जाएगी, जब ये 39 लाग संधन होंगे, जिसमें 4 लाग संधन एक्टिवेट होंगे, और भी ज्यादा मुसीबत चब आएगी, जब बुद्ध के नाम से भी जो संधन हैं वो अलग-लग बनेंगे, भिक्कु भी अलग-लग अपने मठ बनाए जो सरकारी करमचारी हैं वो अपने दफ्तरों में अलग-लग गुरुप बनाएंगे, अलग-लग इखटे होंगे, जो लड़के हैं वो अलग-लग दलबल बनाएंगे, उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि जो सामाजिक संधन हैं उसके हजारों लाग को टुपड़े होंगे और लोग लाग को टुपड़े में बटेंगे, अगर बावा साब को ऐसा पता होता या ऐसा वो चानते, तो मेरे खाल में बावा साब वो काम ही ना करते जो वो करके गए हैं। प्रेली और दो टुपड़े दुसमन है कि आप एक से दुसमन है आपकी? अगर आपकी नेता से एक से दुसमन है, तो दूसरे नेता को जो सपूर्ट कर रहा है, वो कौन सा अच्छा काम कर रहा है? तो जो दोनो नेता है वो दोनो विफ्कूव बना रहे है आपका? ये एक आपको पसंद नहीं है दूसरा पसंद है दूसरे लोगों को आपका नेता पसंद नहीं है दूसरा पसंद है तो लड़ तो आप रहे हो पैसा तो आपका जा रहा है नुक्सान तो आपका हो रहा है जो चीज के लिए आप फाइट कर रहे हो वो आपको नहीं मिलने वाली है क्य आप अलग अलग हो और हो भी कितने 14% 15% 16% तो 14-15-16% में क्या होने वाला है आप इखटे होगे तो कुछ होगा मगर अभी तो आप ही तूट गए हो कहीं 2% कहीं 1% कहीं 12% तो आपका तो जिंदगी में भी कुछ नहीं हो सकता आपका पैसा परवाज जाएगा आपको उल्लू तो इतना सा तो सोच लेते दिमाग से कि जब हमारा समाज एक है जब हमारा परिवार एक है जब हमारा महापरूस एक है जब हमारी बात एक है जब हमारी विचार धारा एक है तो हम किस उसूल से कुस विचार धारा से किस बात से अलग हैं क्यों हम अलग अलग संठन कर रहे ह तो दोनों संठोर में नहीं जाना चीए था अगर आपको लगता है कि विदा नेता के आपकी रोटी नहीं पचेगी अगर आपको लगता है कि बावा साब ने ये कहा है कि नेता बहुत जरूरी है वैसे तो बावा साब ने सिर्फ ये कहा है कि एकटा होना जरूरी है, नेता जरूरी नहीं है और आप एक वार एकटे होके देख चुके हो, जब दो अपल अठारे को कोई नेता नहीं आया साथ में, आप एकटे हुए आपका धिकार बच गया, तो किसी महापरुस ने ये कहा ह हो कि नेता बहुत जरूरी है, कोई महापरुस कहके नहीं गया कि नेता बहुत जरूरी है, ये नेता ही कहते हैं कि नेता बहुत जरूरी है, जबकि ये गैर जरूरी है, निकि कोई जरूरत नहीं है, ये इनकम्पिटेंट है, ये नालायक है, अगर ये लायक होते, तो ये ए शक्ती पहले नेता इखटे होगे देंगे, तब हम पब्लिक को इखटा करेंगे, ये हम लोगों को आपस में लडाते हैं, एक दूसरे का दुस्मन बनाते हैं, और हमसे कहते हैं, दुस्मन कोई तीसरा है, अरे हमें आपस में दुस्मन बना रहे हो, तो दुस्मन तीसरा है कहा दुसमों तो तुमने हमें पैदा कर दिया बावा साब जातियां खतम करके गए बावा साब ने कोई जाती का संठर नहीं बराया बावा साब ने सारी जातियां SC, ST, OB किसे नाम से की तुमने जातियां खोल दी तुमने जातियों के संठर बरा दिये क्योंकि पैसा देने से नेताओं की कमर तूटेगी और अगर पैसा ना देने के बाद भी आपने पैसा नहीं दिया और उसके बाद भी वो सम्मिलन करते हैं उसके बाद भी उनके पास पैसा आता है तो इसका मतलब बाहर से पैसा आता है फुर तो आपके आदमी है यह नी और जब आप पैसा नहीं देने उनको तो वो आपस में एक होंगे क्योंकि रोजी रोटी तो आपसे चलेगी ना खर्चा तो आपसे चलेगा तो वो एक होंगे तो फाइदा होगा हमें क्या लेना देना नेताों से हमें तो इखटा होना है अपना हमें अधिकार चाहिए, जो बावा साब ने अधिकार ला कि दियते हैं, वो सारे अधिकार हमें चाहिए, ये नेता आपस में कुछ भी करें, हमें क्या लेना दाय इसे, अगर ये इखटे नहीं होते हैं, तो छोड़ दो, तो इनका सपोर्ट ब कहा है कि बिना नेता के भी खटे हो जाओगे तो भी अधिकार बच जाएंगे तो हम बिना नेता के खटे हो जाएंगे इस बात को सब लोग ध्यान से सुनें और ध्यान से कहें और समझें इस पे चिंतन करें और ये मूर्खो वाला जो वैवार है जो हमें सिखाया जा रहा है जो हमें आपस में लड़ाया जा रहा है, इसको बंद करें, इसको तुरंट बंद करें, क्योंकि समय बड़ा कम है, हम आपस में ही अगर लड़ेंगे नेताओं के कहले से, तो हमें बचाने वाला कोई नहीं आने वाला, और ये नेता सब भाग जाएंगे, ये सभाद खड़े कर देंगे, ये दिखाई भी ने देंगे, ये हाथ में भी नहीं आएंगे, हम मारे जाएंगे, क्योंकि हम ही मारे जा रहे हैं, अधिकार तो हमारे गए हैं, इन्हें नेताओं का कौन सा धिकार है, इनकी तो पैंसन बंदी हुई है, इनके पास तो पैसे बहुत सादा है जो हमने दे दिया उनको इखटे हैं ये तो कार में चलते हैं बड़ी बड़ी में जहाज में घूमते हैं हेलीकॉप्टर में घूमते हैं और हमको लड़ाते हैं और कहते हैं दुस्मन को तीसरा है अरे दुस्मन तो तुम हो हमारे जो हमें परिवार को तोड़ते हो, अलग-अलग नामों से, अलग-अलग तरीक से, इस बात को समझते हुए, अच्छी तरह जितनी जल्दी हो सके, उनको छोड़ देना चाहिए, और पैसा बिलकुल नहीं देना चाहिए, क्योंकि किसी आंदुन में लोगों कोई खटा करने लिए पैस होने वाली है, यह बड़े-बड़े होर्डिंग लगाते हो अपने परचार के, इस से कौन सा जलजला आने वाला है, यह जो दुनिया भर में अपना परचार करते हो, बड़ी-बड़ी गारी में आते हो, तो रेल के जनरल के डिबे में आ जाओ, बस में आ जाओ, छोटी गा वाले हैं, अगर जिद्ध है जिंदा रेने की, और जिद्ध है बचने की तो उनने नेताओं को तुरंत पैसा देना बंद करो, इनकी रेलियूं में जाना बंद करो, और इनको यह कहना सुरू करो पहले एकटे हो जाओ फिर हम तुमको पैसा देंगे फिर हम तुम्हारे साथ आएंगे otherwise हम नहीं आएंगे क्योंकि कम से कम हमारा पैसा बचेगा, हमारा समय बचेगा हमारा जो दिमाग खरापका रखा है वो बचेगा धन्यवाद तम्मं सेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूतियं पी धम्मं मर्सेनं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूतियं पी सेन्गं सेनं गच्छामी बुखियं पी संदम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी बुद्धं सर्णं कच्छानी ततियं पी संदम सर्णं कच्छानी